गुड आफ्टरनून दोस्तों, साथ पीएसी एकेडमी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम देखने वाले हैं कम्प्यूटर से संबंधी जितने भी कोश्चन आये हुए हैं व्याख्याता में जाये वह व्याख्याता, कॉमर्स का हो या फिजिक्स का हो या फिर मैतेमेटिक्स का हो इसके सभी जो कोश्चन है मैं आपके सामने लेकर आया हूँ तो आज इसको एक-एक करके हम डिल करते हुए जाएंगे और व्याख्यता में केवल 5 नंबर के question आते हैं computer के लेकिन ये बहुत ही महत्रपूर्ण होंगे अगर अगर आप 5 नंबर के जो question है आप अपने subject से बनाने के लिए जाएंगे तो कितना cutting होता है वो आपको पता ही होगा तो ये जो पांच नंबर के question है computer के लिए आप लोग को बहुत ज्यादा महत्रपूर्ण हो जाता है जल्दी से करते हैं पहला जो question है वह क्या है पहला question है लैन जो है वो क्या है लैन जो है वो क्या है लैन जोड़ता है एक computer को क्या करता है कौन से खालिस्तान है और उसके बाद के computers को तो इसका कहने का अर्थ है क्या लैन जो है वो एक शहर को computer से जोड़ेगा या एक देश को computer से जोड़ेगा या एक महादिप को computer से जोड़ेगा ठीक है यहाँ पर लिखा हुआ है अगर हिंदी एकदम शुद्ध हिंदी लगता है जैसे कि कारे स्थल तो यह office है country continent और यह क्या हो जाएगा city तो land क्या होता है उसको पहले हम जानते हैं land क्या हो जाएगा land हो जाएगा local area network नाम से इसपस्ट है local area network हो यह जो मतलब क्या हो जाएगा यह जो होगा और यह करेंगा ओफिस को क्या करता है यह cover करता है ठीक है आसपास का office इसका earth क्या होगा जैसे कि एक cafe हो गया ठीक है cafe में क्या है बहुत सारे computer होंगे तो वो क्या है एक particular area को ही क्या रहते है यह जो area में होंगे वो किसके दूरू जुड़े रहेंगे लोकल एरिया network के गेट्रू जुड़े रहते हैं इसका answer क्या हो जाएगा एक चैलिस का answer बी हो जाएगा हमारा कारी स्थल जो गवो answer हो जाएगा ठीक है यह इसका हो जाएगा इसका क्या होगा राइट आंसर होगा ठीक है इसके बाद देखते हैं यह समझ में आया लेंज क्या होता है इसके बार देखते हैं डीवीडी क्या है डीवीडी जिसका यूज जाएगा फूल फॉर्म होगा वह क्या होगा पहले तो इसके बार हम देखते हैं कि DVD होता क्या है ठीक है तो DVD जो होगा वह होता है पहले तो यह एक memory का part है computer की जो एक memory होती है उसका part होगा memory में भी क्या होगा दो प्रकार की memory होती है एक होगा primary memory और एक जो होगा वो secondary memory होगा ठीक है एक जो और जड़ा oh Sorry memorize memory होती है उसमें कि यह जो डी वीडी होगा क्लों क्या होते हैं सेकेंड्री में मोरी का पार्ड होते है च्छे है कौनफी मेमोरी का पार्ड होगा सेकेंड्री मेमोरी का पार इसमें भी एक और कैटेग्री आति है ऑप्टिक ARE ठीक है, क्या आएगा, आप्टिकल आएगा, तो आप्टिकल सेकेंडरी मेमोरी कौन सी, DVD, CD भी कौन सा मेमोरी हो जाएगा, आप्टिकल सेकेंडरी मेमोरी का पार्ट होगा, ठीक है, आप्टिकल चमकते रहता है वो, ठीक है, प्रकाशी मतलब क्या हो जाएगा, वो चमकते रह रहते हैं यहीं क्या हो जाएगा मेमोरी जो होगा वह अप्टिकल सेकेंडरी मेमोरी होती है अब इसमें इसमें क्या रहते हैं डीवीडी को आप देखेगा तो का में स्वहास्त अभी विए ठीक है उसमें क्या होता है कि उपर साइड कैージ आंता है तो तो उसमें पूनि रहेखा उसके नीचे इसका जो मानक छमता होता है वो कितना होगा DVD का अगर मानक छमता पूछेगा Standard Capacity पूछेगा तो यह होता है 4.7 GB से लेकर 8.5 GB तक कितना GB 4.7 GB से लेकर 8.5 GB तक क्या होगा इसका मानक छमता होगा ठीक है यह question आया हुआ है और ठीक है किसी एक्जाम में यह question पूछा गया मानक छमता कितनी होती है DVD की इसके बाद देखते है इसका full form ठीक है full form पूछा है तो इसका full form होता है digital versatile disc versatile disc ठीक है यह जो digital versatile तो versatile का अर्थ क्या होगा अक्षा कुमार को जानते हो ना versatile actor comedy भी कर लेता है और fighting वाला भी है ना पूरा all rounder तो versatile इसी प्रकार का होगा वीडियो अगर आएगा तो वीडियो भी answer आता है अगर यहां पर versatile नहीं लिखा रहा और वीडियो लिखा रहा तो उसको भी answer लेते हैं लेकिन अगर वर्सेटाइल लिखा है तो वर्सेटाइल ही क्या होगा इसका right answer होगा ठीक है digital versatile disc ठीक है दोनों एक साथ देगा तो फिर यहां से क्या हो जाएगा डिजिटाल वर्सेटाइल क्या हो जाएगा डिस्क हो जाएगा इसका आंसर क्या होगा तो फिर कि क्या हो जाएगा इसका right answer होगा यह समझ में आया यह question ठीक चलिए आगे देखते हैं कि यूट्यूब है कि यूट्यूब को कौन नहीं जानता है ने सब लोग रिल्स देखते रहते हैं लोकल एरिया नेट्वर्क अच्छ है कि हाजी डेली क्लास होगा डेली चार वजे आज से स्टार्ट है हाँ हाँ कमेंड भी देख रहे हैं चलिए इसका अंसर बताइए क्या होगा यूट्यूब है क्या हो जाएगा क्या वह एक म्यूजिक चैनल है क्या मल्टी मीडिया प्लेटफॉर्म है क्या वह ब्राउजर है या सभी है ठीक है यूजिक चैनल है यूजिक चैनल जो होगा वह होता है जैसे की जी ओ सावन है ना सुनते हो ना जी ओ सावन वाला छोड़ दो सुनना अ सुनते हो ठीक है और क्या होता है गाना.com तृब है यह सब होगा तो यह सभी यह म्यूजिक चैनल है ठीक फिर इसके बात मटी मीडिया प्लेटफॉर्म और रेकी ब्राउजर ब्राउजर जो होगा, वो क्या होगा, जिसके अंदर क्या होते हैं, सर्च इंजन होगा, जिसको क्या करते हैं, हम लोग सर्च करते हैं, ठीक है, यह हो जाएगा, ब्राउजर हो जाएगा, ठीक, ब्राउज किया जाता है इसको, या ब्राउजिंग किया जाएगा, मल्टी मीड ये क्या होंगे इसमें फॉरम रहते हैं तो यह क्या हो जाएगा मुल्टिमीडिया ले प्लेट फ़ scrut हो जाएगा तो यूटुब किया है हमारे लिए एक मिल्टिमीडिये ब्लेट वो होता है घ्रिक अब इसके सरगत और क्या हो जाएगा तो 2005 में 2005 में तीन लोगों ने इससे बनाया था ठीक है तीन लोगों ने इससे बनाया था यह क्या है स्टीव चेन और यह क्या हो जाएगा चाड हरली और एक जे से जावेद करीम जिन्हों से पहला और यह 25 में और यह 3 कौन सी कंपशन के से यह ती प्रकांच में आई उस समय कार्य रख थे और उनों यूटूब का निर्मान किया 2005 में इसके बाद 2006 में यूटूब को किसने अधिगरहन किया तो गूगल ने इसका क्या कर लिया अधिगरहन कर लिया तिक 2006 में Google ने क्या कर लिया इसका अधिगरहण कर लिया तो यह हो जाएगा YouTube के बारे में और क्या हो और एक question आता है YouTube के बारे में बहुत ज्यादा important question जो होगा वह हो जाएगा क्या यह क्या है video streaming website यह video sharing क्या होता है website होता है ऐसे करके आता है तो यह याद रख लेना अब इसके बाद तो इसका answer हो जाएगा हमारे लिए भी इसका राइट answer होगा ठीक है कि समझ में आ रहे हैं कि कुछ लग रहे हैं तीनों रहे हैं अच्छ ऐसा अब इसके बाद दिखते हैं क्या होगा Excel में formula की category नहीं है तो सबसे पहले समझते है Excel तो यह बात कर रहा है MS Excel की ठीक है MS Excel जो होगा वह क्या होगा तो यह MS Office का बहुत बहुत जादा important क्या होता है program होगा software package होगा ठीक है उस package के अंतरगत आता है क्या MS Excel यह क्या होगा spreadsheet software होता है याद रखने इसको क्या बोलते हैं इसको spreadsheet software ठीक है जिसमें क्या रहते हैं रो और column में क्या रहेगा यह विभाजित हुआ रहता है रो और column में विभाजित हुआ रहता है ठीक अब इसमें देखते हैं यह MS Excel है अच्छा आंसर बताइए इसका अगर कोई जान रहो तो वीडियो सेरिंग वेब साइट होता है ठीक है तो यह जो होगा वह थाए आप नगे इस में खाने ऐसे बने रहेंगे यह इस प्रकार का यह जो होगा वह एक single जो बोक्स स्टाप करेंग। उसको भोलते हैं क्या हम सेल ठीक है इसको क्या बोलते हैं हम लोग सेल इस इसी में ही क्या किया जाता है, formula लिखा जाएगा, ठीक है, इसी में ही क्या लिखा जाता है, formula लिखा जाएगा, या कोई भी, जो text है, वो इसी में ही लिखे जाते है, cell में, ठीक है, पूरा ऐसे box रहेगा, उसमें से कोई एक जो part रहेगा, उसमें क्या लिखा जाएगा, text यह नहीं है वाला जो शब्द देना एकाथ नंबर चला जाता है इससे तो यह होना नहीं चाहिए अब एकदम वेकेंसी सामने में हैं इसके लिए सबसे अच्छा है MCQ अगर लगाते रहो ठीक है तो यह क्या हो जाता है फिर प्रैक्टिस में आ जाता है वो नहीं जोटेगा फिर वैसे अब देखते हैं यह क्या होगा अरिथमेटिक तो याद रखिए CPU जो होगा वो दो प्रकार की कारी हमेशा करेगा चाहे वो एक्सल में हो वर्ड में हो या पूरे computer के किसी भी function में हो दो प्रकार के कारे यह होगा CPU करता है कौन सा एक जो होगा वो arithmetic और एक जो होगा वो logical ठीक है इसलिए इसको क्या बोलते हैं इसके दो पाठ होते हैंар nieuwe logical unit और control unit अब बोलोगे CPU क्यों बता रहा हूं क्योंकि यह जो होगा वह एक arithmetic और logical यहां पर question में है थोड़ा सा अगर दिमाग लगाओ तो यह यही पर बन जाएगा question का answer arithmetic और logical यह दोनों क्या है यहां पर दिख रहा है arithmetic और logical ठीक है मतलब यह क्या करेगा यह दोनों को गणना करे गणना करेगा ठीक है एक जो होगा वह बीच गणिती गणनाय करता है ठीक है plus minus गुणा भाग यह दुनिया जहां का ठीक उसके बाद क्या हो जाएगा logical का मतलब क्या हो जाएगा यह चोटा है बड़ा है इक्वल है यह सब लॉचिकल हो जाएगा ठीक है तो यह सब गणना किसमें होती है Excel में भी होता है MS Excel में ठीक है अब यहां पर देखते है formula में यह होगा कि नहीं होगा तो यह plus minus तो होता ही है greater than less than भी होता है और सांखी की गणनाय होती है और किस प्रकार होती ही कि जो संखी की गणनाय होंगी वो हो जाएगा ईक्समें एक्सल में और सिक्वीया का रहता है तो तीनों category को यह क्या करता है follow करेगा मतलिशनाओ category होती है तो कौन सा नहीं होगा, syntax का meaning क्या होता है, तो यह जो लिखा हुआ है, S, Y, N, T, A, X, यह पूरा क्या है, syntax है, S, T, A, T, I, S, T, I, C, A, L, यह भी क्या है, syntax है, आप लोग पड़े होगे, syntax error बताता है, ऐसे करके, जैसे कि कुछ नाम है ठीक है लौजिक लिख रहा है कि लॉजिक एख यह हुआ अब मैं लॉजिक का स्पे लिग दूं आज लिग दूं तो यह क्या बताएगा ऐसे रेड लाइन बता अगा नीचे है ना spelling and grammar mistake ऐसे बताता है ठीक ऐसे बताएगा यह रेड लाइन ऐसे करके बताएगा तो यह क्या होता है यह syntax error होगा ठीक तो यह error किसमें दिखाता है excel में भी शो करता है ठीक यह मतलब यह category नहीं होती है excel में तो answer क्या होगा syntax हमारा क्या होगा right answer होगा ठीक है कि समझ में आया यह question नहीं समझ में आया चलिए देखते हैं कि यहां कुछ अलगी बात चीछ चल रही है हाँ कि अधिए यह देखते है excel में formula की category नहीं है तो formula की category किदने टैप की होती है वो हमको पता होना चाहिए ठीक है तो formula की category का meaning क्या होगा सबसे पहले formula बनता किस से है और क्या क्या चीजों से बन रहा है उसके बारे में पता होना आवश्यक है इसमें क्या क्या हो जाएगा मैं CPU को काट रहा हूँ एक होता है क्या हमारे पास computer में जो दो प्रकार की गणनाए होंगी वो होती है कौन सी एक arithmetic मतलब 20 गणनाए ठीक है और दूसरा जो होगा वो कौन सा तार्की गणनाए यह दो प्रकार की गणनाए होंगी होती है न ठीक CPU का जो भाग होगा उसमें ALU और संट्रोल यूनिट होता है ALU मतलब arithmetic logic unit ठीक है logical unit तो उसमें क्या होगा एक 20 गणनाए होगी और यह तार्की गणनाए भी होगी उन्हीं का मैच में लिख देते हैं X प्लस Y ऐसे करके X प्लस Y प्लस Z लिखे इक्वल टू जीरो फिर X प्लस Y माइनस Z फिर और अगर कुछ मान दिया है तो इसमें पूट करते हैं यह category जो होगी वह Excel में नहीं होगी इस प्रकार का कोई भी जो formula होगा वह Excel में क्या होगा नहीं होगा ठीक जैसे कि और formula बता दे रहा हूं अरे वह एकदम बेस्ट formula है ए प्लस B ए माइनस B इस प्रकार का जो formula होगा वह Excel में क्या होगा नहीं हो पाएगा यह इसका meaning यह है कि formula की category यह नहीं है ठीक यह हो जाएगा हम लोग क्या सोचते है formula है तो maths कभी तो formula होते हैं यह formula यह computer में एक्सल में काम नहीं करेगा यह बता रहे हैं ठीक है यह formula तो पढ़े होना सब कि दस्वी तक तो हर कोई पढ़ा होगा कि बीना दस्वी पास किया आगे जी कि यह चल्विए ठीक हुआ हुआ है टेस्स का बताएंगे बताएंगे अभी टेस्ट सीरीज का कि अग्यां आप अंसर नहीं दिखता है टेस्स का ऐसा कुछ बोल रहे हैं क्या है कि साथ एक एडमी के एप में पूरा आंसर दिया हुआ है ठीक है या फिर टेलीग्राम चैनल ने मिल जाएगा और अभी तो सीडीपी का फ्री टेस्ट चल रहे है दस कोशन डेली आते हैं है ना तो उसका फायदा उठाइए कि कम से कम जो चीज़ में मिल रही है उसको तो लाब लो एंटी वायरस का उधारन है कि एंटी वायरस का उधारन है बताएंगे कि एंट्फिक्स बी यूट्यूब सी क्विक हील और उपरोग में से कोई नहीं कि इधर आंसर देखते हैं कि कैसे जी मेरे चेहरा ही नहीं दीख रहे है और कालर हो गया हूं क्या मैं है ना कि कि खील बोल रहे हैं अच्छा ठीक ठीक है कि अधर आप है कि मैं तो पहले से यह चूंड़ा करते हैं ठीक है चलिए देखते हैं अभी इसकांसर एंटी वायरस क्या होता है कि मैं आपने तब्यात को देखते रहे तता और लेट हो जाता है सब्सक्राइब एक तरी को इस्टार्ट करना ही है यह से सब्सक्राइब एंटी वायरस क्या होगा पहले तो यह देखते हैं एंटी वायरस होता है एक क्या होगा सफ्टें पहले त्या उप्सक्राइब एंटी वायरस क्या होता है इस इनतरगत क्या यहीं स at हआए यह अच्छे से याद रखना एंटीवाइस को बूस्त साफ्ट्वेर है तो यूटिलिटी क्या है यूटिलिटी सौफ्टवेर एक हमारा एंटीवाइस नौटिवाइसismने कौन कौन सां ऐन्टीवाइस जह होगा वह प्रीपर जो होगा वह पहला इंटिवायरस हो जाएगा इसमें जो होगा वह फ्री का एंटिवायरस कौन से है तो फ्री एंटिवायरस जो होगा वह जाएगा एवीजी ठीक है फ्री का एंटिवायरस जो होगा वह एवीजी हो जाएगा एवास्ट भी है ठीक है यह दोनों जो भी कि होंगे वह free के एंटिवारस हैं तो इसम से अंसर क्या होगा जो का वो nath is katech नेट्फ लिक्स कैसे को तो आप लोग अच्छे वता सकतेçं क्या है और नट्विक्स स्क्या जी कि यूटूब का तुम्हें बता दिया क्या है कि वीडियो सेरी वेब साइट है ठीक है नेट्फ्लिक्स क्या है और एक है अधरा अधर नेट्फ्लिक्स है और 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 क्या क्या आता है एमेजन प्राइम ऐसा कुछा आता है कि अप्राइम अधर आता है उसमें बहुत चलता है वह सब क्या है वह कि एप्लिकेशन तो है आप आता है नहीं उसको इस्टॉल करते हैं हम एप है वो गुगल प्ले स्टोर से कि छलिए ठीए यह यह एक में एक एप एप बोलते हैं उसी को तो एप गोलते हैं थे चलिए है तो हो गया बस यहां बप्क यह हो जाएगा लेक्टेर मैत का अभी तक क्या देखिए लेक्टेटीकल अब इसमें देखिए क्या अब इस मैं देखते हैं कि यह पांच नंबर आप लोग कब अधर से वैसे कोश्टिन आज वे पूछेंगे इसमें भी 2023 में एकदम जदा तफ न ही पूछेगा यह जो 20 नंबर करता है लेक्चरर वालों के लिए बीस नंब्र का जो कोस्षिन रहेगा वो क्या रहेगा वह बहुँत उसको बिल्कुल एकदम अच्छे से बनाना है इसमें देखते हैं कंप्यूटर की समाने जानकरी में वर्ड प्रोसेसिंग में से कौन सा वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्ट्वेर पैकेज का एक अनिवारे कारिय नहीं है यह बोला गया है तो कौन सा पहले यह देख लेते हैं वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्ट्वेर होता क्या है तो वर्ड प्रोसेसिंग में इसको ब्रेक कर दो वर्ड को वर्ड को क्या करेगा मतलब शब्दों को क्या करेगा वो प्रोसेस करेगा ठीक है एक प्रक्रिया से क्या करेगा प्रोसेस होगा वह क्या होता है निर्देशों का समूम मतलब प्रोग्रामों से मिलकर Presents एक software बनता है ठीक है antivirus क्या है और एक utility software है ठीक तो यह जो होगा वो क्या होगा word processing software फिर इसके बाद यह क्या होगा यहाँ पर जैसे मैं इसका एक example लेता हूं word processing software का MS word सब लोग इसको देखे हो ना कि यह जो बना हुआ है यह पूरा format यह भी किसमें बना हुआ है अगर इसके लिए अलग से software नहीं यूज किया गया होगा तो यह MS word में बना है ठीक है तो MS word से बहुत सारी चीज़े टाइप भी की जाती है maximum जो office work है वो MS word में ही complete हो जाता है ठीक है फिर इसके बाद सेविंग मतलब जब भी हम बनाएंगे सबसे पहले उसको क्या करते हैं है फोड़े टोड़े द्मी एभ में श्यूद करते जाते हैं तो सेव करने के बादा हम क्या करेंगे उसको अगर कहीं पड़ कुछ बंद करते करेंगे edit करने का मतलब क्या हो गया जैसे बहुंस सारा type करते रहते हैं college type करेंगे तो उसमें को कुछ सुधार करना हो तो क्या कर देते हैं उसको erase करते हैं test करते हैं आज इसके बाद दिखते हैं तो प्र्मेटिंग क्या होगा Oprah में जाता है मोबाइल को क्या करना है थार रहा है मोबाइल को हरण करना पड़ेगा तो यह फॉर्मेट वह ही प्रक्रिया होगी पूरानी में जो भी challenges में जो भी चीजे हैं वैसे computer में जो भी सीज़े होंगे उनको क्या करना पड़ता है हटाना पड़ता है और उसके बाद क्या होगा नए चीज़ों के लिए इस्थान बन जाएगा यह हो जाएगा फॉर्मिटिंग तो यह तीनों प्रक्रिया क्या होगी इसमें चलती है किसमें वर्ड प्रोसेसिंग सॉब्ट्वएर में तो कौन सा नहीं चलेगा टो नहीं चले गा कौन सा मतलब इन्डेक्स बनाना जो मा एगदम अनिवारे नहीं है कि आप लोग बचपन से डिक मिया यह इंडेक्स का यूज किया हो क्या कभी की के पेज में रहता है यह याद है कि नहीं हाँ तो कभी यूज किये हैं उसका कि एक परसेंट लोग बस करते हुए है ना और आप लोग टीचर बनने वाले हो पहले वही बनाना पड़ता है याद है नहीं तो तो सिखाना भई अपने बच्चों को है इंडेक्स पहले बनाना है तो यह इंडेक्सिंग क्या है यहीं से क्या है यह अनिमार्य नहीं बता Тप है MS Word में या एक्सल में भी नहीं बनता है ठीक है यह हो जाएगा यह जो इंडेक्स होगा वो वर्ड प्रोसेसिंग software package का क्या है अनिमारे भाग नहीं है ठीक तो इसका अंसर क्या हो जाएगा इसका अंसर हो का यह हमारा राइट अंसर है समझ में आ रहे हैं सभी को आप सभी को समझ में आ रहे हैं जी ऑनलाइन वाले मेरे मित्र बंधू हाँ कि चलिए ठीक है अब इसके बाद देखते हैं gpu का पूर्ण रूप क्या है जी पी यू का पूर्ण रूप क्या है तो यहां से देखते हैं gpu का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा तो पहले GPU होता क्या है इसका पूर्ण रूप हो जाएगा क्या ग्राफिक इसके बाद प्रोसेसिंग ठीक है ग्राफिक प्रोसेसिंग और यू से क्या हो जाएगा यूनिट तो ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट होता क्या है ठीक इसमें फूल फॉर्म पूछा है ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट कौन साइस में अगर उधर से नहीं समझ मैं एकदम हिंदी हिंदी लग रहा ह ना graphics processing unit पहले यह answer है है ना पहले ही क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा अब इसके बाद देखते हैं यह होता क्या चीज़ है नहीं नहीं ग्राफिक्स होगा ग्राफिकल ग्राफिकल इंटर्चेंज फॉर्मेट होता है गिली गिली छू वाला आता है ना इमोजी हाँ वही वाला तो आता है क्या जी आई एफ गिली गिली छू ऐसे करके नहीं दे यह आप लोग के पास नहीं आते हैं ठीक है मेरे दोस्त हैं 21-22 साल के वो लोग भी सुन रहे होंगे अगर वो ऐसी भेज देते हैं बलता हूं कैसे कैसे दोस्त बन गए हैं आ रहे सकते में 22 साल के हैं फोल होगा खर वो फूर्णा रुक्त क्या हो जाएगा इसका क्राफिक्स प्रोकों और ये दो क्रॉंक होते यह फोलगर जो भी आप ग्राफिक डिजाइन कर रहे है रहे यह जो थमनेल डिखते हैं एक grab time के अंतरगत ही आता है यह जो grabड़ डिजाइन मैं होता है उसमें क्या होगा इस पूरी का क्या होता है एक सिस्टम होगाusan केफ्ट ठीक है उसी को क्या किया जाता है एक ब्रोसेस को आ कि सभी सब्जेक्ट का है कि ऐसी सुजाओ आप लोग के साइट से आएगा तभी तो उस पर अमल किया जाएगा है ना ठीक चलिए ठीक अब यहां से देखते हैं इस प्रकार का वायरस आम तोर पर इमेल के माध्यम से कंप्यूटर में प्रवेश कर सकता है तो वायरस जो होगा वह सबसे पहले क्या होता है बताइए वायरस क्या होगा तो वायरस हो जाएगा एक जो होगा वह जाएगा प्रोग्राम हो जाएगा ठीक है यह क्या होगा प्रोग्राम लिखा हुआ नहीं मिलता है सॉफ्ट्वेर लिखा हुआ मिलेगा तो यह भी आंसर सही है लेकिन to be around होता है अद्रै का इन दुनों को मिला कि तो मालवेयर बोलते हैं मालवेयर का मतलब क्या हो जाएगा मयलेशियस एम ऐलमेलेशियस और आप यह स॑फटेर influencer गवेयर जोड़ दिए इस प्रकार का ठीक द्वग्राम क्याहता है अब देखते हैं यह ना कह है थीक है तो मैक्रवायरस यह रख मitants आस्प्सक्रवाइल्स और इन्सपेक्टर वारास यह सेल्ब मोडीफाइंग वायरस थी चलिए बताई तो विसका आंसर क्या होगा अंसर नहीं आ रहे हैं जी पूर्ट सेक्टर वायरस जो गहए देखे इसका इसका है इसका अंसर हो गामारा मैकडbrarर कि कर अधर सुनिये हैं ये जो गा वो किसी भी फाइल के MS Word या MS Windows ये सब फाइल के क्या करेगा उसके एप्लिकेशन को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है साथ ही साथ ये email को भी क्या करेगा प्रभावित करेगा ठीक है तो ये दो चीज़ों को प्रभावित करता है पहला जोगा वह जाएगा MS Word या फिर इसी को लिख सकता हूं में क्या विंडोज को ठीक है ये प्रभावित करेगा और साथ साथ किसको प्रभावित करता है email को प्रभावित करता है कौन सा हमारा macro virus इसका example हो जाएगा Melissa ऐसका एक्जांपल क्या होगा मैलिसा क्या हो जाएगा इसका एक्जांपल होगा अब यहां से तो इसका अंसर क्या है यह हमारा राइट अंसर है इसके बाद तो तो पहले तो डव्रोड वाइब जो गा वो हो जाएगा वर्ड वॉइड वेव ठीक है मतलब क्या हो जाएगा विश्व व्यापी जाल ठीक है अब यहां से देखते हैं इसका सबसे पहले 1989 में प्रस्ताव भीजा गया था टीम बर्नर्स ली द्वारा सबसे पहले प्रस्ताव भीजा गया था इसमें देखते हैं जो टीम बर्नर्स ली द्वारा सबसे पहले प्रस्ताव भीजा गया तो अगर कभी कोश्चन आये कि www का अविश्कार कब हुआ तो 1989 में लिखना ठीक है फिर इसके बाद 1991 में इसमें क्या किया गया इस प्रस्ताओं को माना गया स्विकारा गया और उसके बाद टीम बर्नर्सली द्वारे इसको क्या किया गया एक्सेप्ट भी किया गया ठीक है सॉरी संग द्वारा क्या किया गया इसको एक्सेप्ट किया for nuclear research इस company के द्वारा 1993 में इसको निशुल को उपलब्द कराया गया था यह याद रहेगा कि खेर पढ़ाऊंगा कोई दिक्कत नहीं है यह यह तीनों यह याद होना चाहिए अच्छे से याद करना है यह तीनों को अब इसके बाद देखते हैं तो इसका आंसर क्या होगा www के अविश्कार टीम बर्नर्स ली ठीक है इन्होंने बहुत सारा अविश्कार किया था और डबलू डबलू ठीक है और क्या हो जाएगा इन्होंने पहला वेब साइट बनाया था प्रतम वेब साइट का निर्मान भी इन्होंने किया था ठीक है यह बहुत सारा चीज़ है तीन चार्टों और है इसको बताएंगे चाहिए एस टीटीपी यह बताएंगे इसका अंसर अब भी बताया था पहला कोश्चन था यह पार अज़िए इसके बाद सोच रहे हैं बोला लगाने के बाद सोच रहें कि आरे आंसर तो यह आना था कि is what it THAT is क्शूरी क लास भी होगी पहले 24 एमसी क्小 जाने दो क्योंकि पहले किस प्रकार के मखोसेण आते हैं हमको पहले पता चलना चाहिए उसके बाद करेंगे फिर उसके क्या हो जाएगा किस वर्ड किस company क्या गया था 2005 में सबसे पहले यह आया था किस के दारा बदाएज सेव चैन्ट घरली और जावेत करीम के दार ठीक है पेपालद company के में करे राध था झान तेनों इसके बाद क्या हो जाएगा किस company ने इसे launch किया लेकिन 2008 में इसका दिग्रण किया था कि इसने गूगल नहीं इसका नाम यहां पर क्या है गूगल आया तो यह आंसर क्या है मारटी राइट अंसर है ठीक है चलिए आप आगे देखते हैं कि फेस्बूक लिखवाया है कि मैं तो गूगल लिखवाया हूं मुआ है तो उसको थोड़ा सुधार लेडов ती है ऐसे जरूरी है एक एक पी संबंदीत कोश्चन क्यूश्व कांप्यूटर सी स्चामिल होती है तो तो सभी के सभी चीजंग क्या होती है इसमें अब यहां पर देखना हार्डवेर क्या होगा जीसे हम चू सकते हैं और देख भी सकते हैं देख सकते हैं प्लस चू सकते हैं साफ्ट वेर को हमलों के गवाल देख सकते हैं और ओप्रेट कर पाएंगे कि हां यह हो जाएगा तो इसका राइट आंसर क्या होगा उप्रोग्त सभी अब इसके बाद देखते हैं खालिस्तान से एक नई प्रेजेंटेशन बनाई जा सकती है चलिए आंसर बताईए इसका आंसर क्या होगा 141 का 142 का तो समझ में आ रहे है ना क्लास तो यह देखिए पहले क्या बोल रहा है खाली प्रेजेंटेशन मौझूदा प्रेजेंटेशन डिजाइन टेंप्लेट और उप्रोगत सभी तो ब्लैंक presentation, existing, या फिर इसको बोल सकते हैं, current भी बोल सकते हैं, current presentation होगा, फिर उसके बाद design template, ये सभी, क्या ये सभी होंगे, तो नई presentation का मतलब क्या हो जाएगा, सीधे-सीधे, file वाले option में, या फिर अभी जो आया है home, तो home menu में, file menu या home menu में जाएगे, वहाँ पर रहता है new presentation का, उस presentation चल रहा होगा, वो हो, या design template हो, किसी में भी क्या होगा, किसी में भी हम लोग ये new presentation क्या कर सकते हैं, उसमें बना सकते हैं, ठीक है, ये उसी प्रकार है, जैसे कि अगर कुछ चीज, MS Word की हम बात करते हैं, तो उसमें new file कभी भी open कर सकते हैं, वहाँ पर, जाएंगे new option में, और क्या हो जाएगा, तूरंग new को click करेंगे, क्या हो जाता है, वो नई file आ जाती है, ये हो जाएगा, ठीक, तो ये क्या बताता है, इसका answer क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी इसका answer होगा, अभी कम से कम देख लो कि किस प्रकार के question आते हैं, ठीक, फिर उसके बाद theory class में पता चलते जाएगा, कि हाँ, ये ऐसा हुआ, ठीक, चलिए देखते हैं, इसका pdf अगर टेली ग्रम में मिल जाएगा, अब इसमें देखते हैं, सरकारी सेवा प्रदान करने के लिए सूचना और प्रदोगेकी का एक अनुप्रयोग है, तो याद रखिए, सरकारी सेवा जो भी सेवादी जारी गवर्नेंस हो जाएगा, अब इसी में क्या जुड़ गया, इगवर्नेंस जुड़ जाएगा, ठीक, तो इगवर्नेंस में इका मतलब क्या होता है, इमेल में इका मतलब क्या होता है, और इकॉमर्स में इका मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रोनिक, ठीक है ये सबसे ज्याधा इसमें फूश्टा है ई-मेल में यह ए का मतलब क्या होता है कि यह कोंशन फूश्ट है कि इतना इजी है बताइए यह जाता है समस का full form फूश्ट है कि यह सब छोटी छोटी चीज एक बार इंगलिश में इटी सी का Full Form फूशा था ंट करें ने तो उसमें अलग-अलग है एक चोड़के दिया था एक दम अलग और सेटेरा को अलग दे दिया था है ना है वह जैसा मनो इसा देता है अब इसमें देखते हैं बैक-अप क्या है बैक-अप लेते हो ना अपनी गूंगल डॉइव में या पेंट ड्राइव में या cd cassette तो फोटो अगरे लेंगे कैमरा में उसके बाद उसको क्या करते हैं पहले तो फ्रेम बनाएंगे या तो फिर उसको कैसेट बनाएंगे यह एक प्रकार का क्या है बैक अप है ना ताकि क्या रहे हैं वो जब पूराना एक दम 10-20 साल बीच जाएगा फिर वो देख के और रोहे है इसे वालत है ना तो उसके लिए क्या करता है बैक अप बनाया जाता है keen यह चीज है हृस आज भी है भी अगर डेटा रहेंगा उस डेटा को क्या किया जाता है एक यग से उठा कर दूसरी जगह पर लाया जाता है यहां पर अगर आपका क्या है में डिवाइस यहां पर है उस डिवाइस में अगर वो डेटा है उसको उठाकर कहां लाए जाएगा उसको साइड में रखा जाएगा जहां पर क्या हो सुरक्षित हो सेफ हो ठीक है वहां पर उसको रखा जाता है तो यह क्या हो जाएगा यह होता है बैक अप ज इसके बाद पुराने डेटा को नए डेटा से फिल्टर करना डेटा टेप पर एक्सेस करना इसका अंसर हो जाएगा ठीक है एक डेटा को मूल स्रोथ से कौपी करके क्या करना अलग इस्तान पर सुरग्षित रखना यह है क्या बैक अप का मुख्य उद्देश अब लास्ट कोशन देखते हैं हाट डिस्क ड्राइव सीडी ड्राइव और डिवीडी ड्राइव किसके उधारण है अभी बताया था मैं अब नाम पढ़ते हैं जी किनका किनका अंसर आ रहा है चंद्रकांता 145 ए नानक प्रीद ए ठीक है और शक्ति जैस्वाल जी उनका है 15 का ए आम मतलब ए बोल रहे हैं ना अंसर ठीक सीमा साहू 145 ए सरस्वती साहू ए और सबका अंसर आ रहा है बढ़िया गोंती आदाव ए ए और राकेश कुमार ए नेहा राजपूत ए हां बढ़िया तो इसका अंसर क्या हो जाएगा हार्ड डिस्क ड्राइव cd ड्राइव डेवीडी ड्राइव किसका उधारन है पहले देखते हैं यह सब क्या होगा यह सब जो होगा वह एक मेमोरी का क्या होता है पार्ट होता है, ठीक है, मेमोरी का पार्ट हो जाएगा, इसका अर्थ क्या होगा, मेमोरी का जो पार्ट होगा, हार्डिस्क का ड्राइव, CD ड्राइव और DVD ड्राइव, ये तीनों जो होंगे वो मेमोरी के पार्ट है, ड्राइव का मतलब क्या होगा, किसी भी चीज को रन करन के लिए क्या होगा एक प्रकार का प्लेयर हो जागे जैसे कि डिवीडी प्लेयर होता था हमारे पास CD player होता था, उसमें cassette डालते थे, CD या DVD cassette, उसके बाद हो क्या होता था, हमको दिखाई देता, या वो run होता था, उसी प्रकार का क्या होगा, hard disk drive, CD drive, DVD drive होता है, ठीक है, आप इसके बाद देखते हैं, ये क्या होगा, ये सबसे पहले तो होता है, जैसे कि सब लोग बता रहे है आंसर, storage और भंडारन, ठीक है, तो storage और भंडारन सबको clear है, ये होता ही है, उसके बाद दूसरा लिखा है, storing, इसका मतलब क्या होगा, तो उबर वाले का मतलब वो भी वही है तो इसको क्यों लिखा है यह के वर घुमाने के लिखा है इस्टोरिंग है ना दोनों का मतलब क्या है एक ही है ठीक आइंजी लगा कि कोई एकदम आ रहा है जा रहा है वाला फॉर्म नहीं होगा इस्टोर मतलब इस्टोर ठीक इसके बा से डेटा को उठा कर दूसरी जगह पर रखना और सेफ रखना तीनों काम करेगा अगर जो साधिवादी का बोल रहा था मैं जो क्या वहलतें उसको कैसे ठीके उसको भी क्या करते हैं मोग एक जगह से उठा कर दूसरे जगह बैकाप की रूप में रखेंगे जिस्क ड्राइव ट्रीक नहीं है यह मेरा अनुभव मुझे बोलता है कि ऐसे टिक कर दिया करो ऐसे जब नहीं पता रहता है और कम कोश्चन बने रहते हैं मैं ऐसे टिक करके आता था कीक g कैसे यह दिख रहे है बैक अप क्या है इसमें सबसे लंबा लाइन क्या है कि यह है यह जांशर है क्योंकि वो जानता है मैं इतना वाप टइप क्यूं करूंगा जब यह गलत आंसर है तो देखना आप लोग प्रीवेस से कोश्चन बना कर देखना मतलब अगर मेरा अनुमान है कि अगर 20 कोस्चन भी बनाओगे ना तो उसमें 17-18 बार तो ऐसी मिलेगा ठीक है एकदम लंबा वाला रहेगा ना वह जी आंसर है अधिकतर देखना लूसेंड के अगर किसी बुक में वैसा दिया है तो लंबा वाला यह आंसर है हुआ है हाँ तो किस्मत बेकार होगत मैं कुछ नहीं बोल सकता जी आप लोगों मेरा किस्मत तो एकदम बढ़िया बुलंद रहता था आई यह आंसर हो गया सब्सक्राइए तो यहां तक आया समझ आ आ गया ना हाँ है अब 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 देखें कंप्यूटर सार के उसमें संस्क्राइब धर्यूच्ण कुछ में नहीं खूल रहे हैं ऐसी ऐसी बेज्जेती कराते हैं ये लोग है तो तो सब किम बढ़िया बढ़िया चलेगा लोग किम क्या हो जाता है हां भी एक दो दिन होगा न हां मैं राथ हैं अगर बढ़िया सब लोग का लाइक शेर सब्सक्राइब करोगे तब मैं आऊंगा जी बढ़िया है ना ओनलाइन वाले मित्र बंदू सक्का जैन प्यारे मित्र बंदू अच्छा पिर 36 गड़ीं बोलना पड़ेगा संगवारी हो ऐसे चलिए यह तो उपन नहीं हो पा रहे हैं देखते हैं अब इसका क्या फंक्शन कहां पर काम कर रहे हैं ठीक है चलिए तो यहां पर क्लास ओवर करते हैं और उसके बाद हम लोग देखेंगे कल और इसमें सब्सक्राइब का वार में और भी बहुत सारे सब्सक्राइब रहेंगे लगबग 20-25 में लेकर रहूंगा ठीक है तो और इसके बाद टीचर और असिस्टेंट टीचर के भी जो कोश्चन है प्रिवेश के कोश्चन वह भी डिल करेंगे ठीक है कुछी इसी प्रकार से और आप लोग के कुछ सुजाओ हो तो फिर हम को बताईएगा बिल्कुल ठीक है आपके सुजाओ पर बिल्कुल अमल किया जाएगा ठीक चलिए धन्य बाद दोस्तों